दिल्ली नगर निगम चुनाव के लिए रविवार सुबह से मतदान जारी है। सुबह से वोटरों में उत्साह देखा जा रहा है। दिल्ली में तेरह हजार छह सौ पैंसठ बूथ केंद्र बनाए गए हैं, जहां मतदान चल रहा है। हम बात कर रहे हैं दिल्ली के सराय काले खां दरियागंज वार्ड के नगली गांव, जहां वोटिंग प्रक्रिया जारी है। वहीं केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि यह चुनाव दिल्ली के लिए जगने का समय है। हमें दो तक भारत को एक विकसित देश बनाना है। हाल ही में एक रिपोर्ट में भविष्यवाणी की गई है कि हम अगले चार पाँच वर्षों में दुनिया की तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बन जाएंगे। इसलिए लोगों को यह चुनना होगा कि वे किस तरह की राजनीति का अनुसरण करना चाहते हैं। वहीं दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने वोट डालने के बाद कहा कि मैं लोगों से भारी संख्या में मतदान करने की अपील करता हूं। हम देख सकते हैं कि हर जगह कचरा है। दिल्ली को साफ करने का मौका है, उस पार्टी को वोट दे जो विकास का काम करे और ईमानदार हो। भ्रष्टाचार को वोट मत दो। हमें अगले पाँच साल में दिल्ली को साफ करना है। तो वहीं दिल्ली में MCD के लिए वोट डालने पहुंचे दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष अनिल चौधरी का वोटर लिस्ट में नाम ही नहीं मिला। उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि मेरा नाम न तो मतदाता सूची में है और न ही हटाई गई सूची में। मेरी पत्नी ने मतदान किया है, अधिकारी इसकी जांच कर रहे हैं। अब देखना यह है कि दिल्ली की जनता अपने मत से MCD की चाबी किसे सौंपती है। ये तो सात दिसंबर को नतीजे आने के बाद ही पता चल पाएगा। दिल्ली से ब्यूरो रिपोर्ट, ब्रजेश कुमार।